आज गुमाते हैं तुम्हें कित तोड़ गर और उड़ेपूर चलिए तुमसाना ऐसा लगता है प्रिकुल चड़ाई आती है पहाडों कि तर है बलब मुझे ऐसा लगता है कि शायद उचाई पे है यह तो पता नहीं बट हां रास्ता अच्छा है ऐसा लगता है जैसे हिमाच अच्छल में चल रहे हूं यह देखो पूरा व्यू अग्याइज अभी हम रुके हैं पांच मिनट के लिए यह देखो व्यू कि यह व्यू पड़ता है पुश्कर से निगलते ही जब आप निकलोगे ना चिटोड़कर की तरफ तो यह यह देखो यार क्या मैदार व्यू है ट्रक और विमल से आप नहीं बस सकते हो और विमल पान मसाला हमने बुलाया और तुंग चले आए बोलो जुबा केसरी अलब आपको दो चीज बिड़कुल कोमन मिलेगी यहां पे जिसों आपको देखते ही रहोगे राइस्तान पे एक तो विमल का बोर्ड और यह आईवे अब इतने बारी बारी ट्रक है अभी हम आ चुके हैं विरुकुल चित्तोड़कर और फोर्ड हमारे सामने है और हम फोर्ड की तरफ ही बढ़ रहे हैं और हम पोशने में लगे हैं पूरे के पूरे चार गंटे और डिस्टरंस हमने ट्रैवल किया है 216 किलोमेटर अभी भी तोटल 220 हैं और आप कितना भी ट्रैश ट्राइब कर लो कि तीन घंटे से जादा ही लगेंगे भाई यह देख रहे हो मालब यह पीछे स्कूर्टी पर लगए है और हम ब्युकुल एंट्री की है अभी सही यह लगए है गाइड और मालब यह आपको कह रहे हैं कि जल्दी ल रुपे और कि लेना पड़ेगा पार्किंग का त्यूंकि इस वाले किले महाना यह जो ब्हु जीओ भी देंगे कि यहां गाइड हैर करना चाहिए कि निए चाहिए और भाई गुमाने वाले अरिया में है दूर स्थल वहीं पर है और क्या भई इसकी कुछ इस्ट्री बताना कितरा पुराना है क्या है अभी जाप चिला विजिट कर रहे हो यह आज से पंद्रासो साल पेले यानि पांची सेंचुरी में चित्रंगता मोर्य था जिसके दौरा यह किला बनाएगा इसे तावर देख जोहर स्थल यहां पर वगर ता जो तीन बार बाई बता रहा है यहीं पर जोहर हुआ था आज बूल इस पूरे गार्डन को बढ़ दिया चो इस समय जो गड्डे में था राक वगरा उसे इस से उसमें जो कंकाल वगरा थे सारा निकाल के गेना वगरा सारा अलग करके इसको तो इसमें तो हड्डिया निकली होंगी हाँ तो सारा अलग करके और इसको बर दिया ताकि कभी इसका अपमान ना हो ऐसा यह जो पूरा शम्शान का जगह है इसके दो दुआरे सामने गेटे यह भी सारा सामने जो गेटे उसको बोलते हैं जोहर दुआर अच्छा रानिया और अपना सुंदर मंदिर इसके उपर ब्लेक स्टोन लगा है काला पत्ता लगा है नाजर से बचाने के लिए पचाना 11 सेंचुरी में MP के राजा भोज के द्वरा बनाए गया था कि यह अंदर है सबसे सुंदर मंदिर बताया जाता है चित्तोड़कर फोट पर है यह की पत्तर उतराश के बनाई थी मूर्थी इसमें मंदिरों में नजरवट्टू बनाए जाते हैं बनाए गए थे उस टाइम पर ताकि नजर न लगे इसको और यह वाले जो गणेश जी क यहां पर मूर्ती बनी हुई है यह थोड़ी यूनीक है इसलिए यूनीक है क्योंकि यहां पर जो सुन है न वह राइट साइड जा रही है वरना हमेशा 90% जो है लेफ्ट साइड रहती है और उस टाइम जोएलरी जैसी पहनती थी न रानिया उसके डिसाइन है यह देविया पर चाहिं और यह जिस टाइम उस टाइम पर कैसा रहते होता था क्या फंक्शन में किस तरह की डांस होते थे और यह जो पूरा मंदिर है न यह कमलपर कमल के स्रक्शर उस पर बनाया गया पूरा यह देखो क्योंकि ब्रहमा का मान रहता है यहांपर यह कुछ ऐसा लुक आत वो यहां पर सनान लिया करती थी और यहां पर बता रहे हैं कि साइंटिस्स जो है यह भी नहीं पता लगा पाई यहां पर पानी आता है वहां से ऊपर से पहाड़ों से पानी आता है गर्मियों में धंडा आता है और सर्दियों में गरम आता है यह देखो इतनी रिच हिस्ट्री है यहां की इतने लोगों ने बलिदान दिया इस पर राज करने के लिए इसको कबजाने के लिए अब और होती थी सती उस टाइम पर यह जो जगह है इसको सती के लिए यूज किया जाता था है उन्ही खाल लिनसी जो यहां पर और यहां पर अठान नहीं है और यहां पर उनकी तौल Me Of से दूसरा चोड़ यहां पर आ के शिव जीची की फूजा करती थी और यहां पर सनान लेटी थी मुंग क्वानी तक निदू करने किसे तर्मान पाणी यहां पर खुलती के और यह पर कुरा यहां पर इसे पता की आता है और की एक गुफा बने इस गुफा से आती दिन इस गुफा से आती थी रानी पद्मीनी शिव जी की पूजा करने शाप उस टाइम में क्या क्या बनाया हुआ था यार और यह एक प्रतीमा बनाई हुई है यह एक किले का बैक साइड है अभी ये फ्रेंट साइड बना दिया पहले बैक साइड हुआ करता था यहां पे पहले खेती होती थी और खिल जी जो ने यहीं से आया था और यहां से उते हुए वह आगे गया था जो आम महल देख रहे हो ना यह जैमल और फतेय का महल है और यह वह सेना पती जिनकी गर्दन कट गई थी और उसके बाद भी उलड़ते रहे थे उदे सिंग के सेना पती थे असल में जो मूवी में दिखाया है ना वो मिक्स कर दिया है महल यह उनका महल है यह रानी पदमिनी का महल और यह चार मही निकली उस होता था इसको कहते है समर पहले सभी क्यों पर शीशे लगे रहते थे अब एक जो बात है वो यह है कि इन्होंने बताया है कि 1300 सदी में जो है ना शीशे ही नहीं बने थे और मूवी में दिखाया है कि शीशे में खिल जी को यहां से दिखाया था शीशे का विश्कार बता रहे हैं कि 1500 सदी में हुआ है और यहां से यह यहां से देखो परचाई पड़ी थी उनकी और यहां जो शीशा था उसमें दिखे थे तो यह वाला और शीशा तो बड़ दिये कर दी सेना वालों नहीं यहां से रानी आया करती थी और यह जो प्लैटफॉम बन रखे हैं यहां पर दास्या खड़ी होती थी और फूल बरसाती थी उनके ओपर जब अपना ड्रेसरस्में के यहां से जाती थी देखो यार उस टाइम में कितनी सोच के बनाएगी यह देखो उसी टाइम के प्लैटफ करने वाले हैं तो बने रहेगा व्लोग में मिलते हैं अपने नेक्स व्लोग में तिल देन थेंक यू टेक केर बाई बाई